आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं, आपको बता दें कि कुछ दिनों से लगातार जो है एक खबर वायरल हो रही है कि सचिवालय के सूत्रों के अनुसार आगामी चुनाव को देखते हुए आपको बता दें यहाँ पर डीएलएड वाले प्राथमिकता का जो आदेश शिक्षा विभाग ने जारी किया है वे आपस लेने पर विचार कर रही है। इसको लेकर के शनिवार तक नए आदेश जारी होने की जानकारी आप सभी अभ्यर्थियों को मिल जाएगा। आपको बता दें एक बड़ी खबर यहाँ पर दे दें आपको कि अभी सचिवालय के जो अधिकारी हैं उनका कहना है कि वे जो है शुक्रवार या फिर शनिवार तक, जैसे कि उन्होंने कहा था पिछला शुक्रवार को जब अभ्यर्थी सचिवालय में जब अधिकारियों से मिले थे तो उनका कहना था कि वे शुक्रवार से पहले या शुक्रवार तक जो है वे क्लियर कर देंगे कि बीएड को सॉरी डीएलएड को जो प्राथमिकता दी गई है इस पर उनका क्या स्पष्टीकरण है, वे अपना निर्णय दे देंगे। लेकिन आपको बता दें फाइनली शुक्रवार तक जो है कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि जारी हो सकता है। अगर जारी नहीं होता है तो शुक्रवार को एक बार फिर से बीएड धारक अभ्यर्थी सचिवालय के अधिकारियों से मिलेंगे और उनको जो है अपना सुझाव देंगे कि सर आपने अभी तक ये निर्णय नहीं लिया है या फिर आपने ये नहीं बताया है कि आप जो प्राथमिकता वाली जो डीएलएड को जो प्राथमिकता मिला है इस पर आपने क्या निर्णय लिया है। कहीं ना कहीं आपको बता दें सचिवालय के अधिकारियों को भी ये निर्णय लेने में बहुत ज़्यादा ही कहीं ना कहीं कहा जा सकता है कि परेशानी हो रही है, इसलिए वे अभी तक क्लियर नहीं कर पा रहे हैं कि वे रद्द करेंगे डीएलएड को प्राथमिकता वाला लेटर या फिर नहीं करेंगे। असमंजस की स्थिति बनी हुई है मेरा मानिए तो आपको बता दें यहाँ पर अगर रद्द करना होता तो अधिकारी जो है जल्द ही कर दिया होता, लेकिन अधिकारी भी असमंजस की स्थिति में। हालांकि एक बड़ी खबर आपको दे दें कि सचिवालय के अधिकारी का कहना था कि आप जो है हायर अथॉरिटी के पास जा सकते हैं। जी हाँ, हायर बॉडी के पास आप जा सकते हैं। एक बड़ी खबर आप सभी अभ्यर्थियों के लिए, उनका कहना था कि हमारा जो भी डिसीजन होगा वो हम लेटर या फिर वेबसाइट पर नोटिफिकेशन के माध्यम से आपको बता देंगे। डीएड और बीएड को लेकर के जो डीएड अभ्यर्थियों को जो प्राथमिकता दी गई है इसके संबंध में, और आपको बता दें इसको लेकर के उन्होंने कहा जो भी जो है हमारा निर्णय होगा कमेटी का वे आपको नोटिफिकेशन जारी करके या फिर वेबसाइट के माध्यम से ये जानकारी दे देगा अगले शुक्रवार तक। लेकिन आपको बता दें यहाँ पर शुक्रवार कल है, ऐसे में अभी तक नोटिफिकेशन नहीं जारी हुआ है, लेकिन माना जा रहा है कि शुक्रवार या शनिवार तक कभी भी जारी हो सकता है। सचिवालय के अधिकारियों का जो भी फैसला होगा वो। वही दूसरी तरफ आप देख सकते हैं कि एक मुद्दा अभी जो है थमने का नाम नहीं ले रहा है बीएड और डीएलएड का। वही दूसरी तरफ लगातार अब सचिवालय में एक आवेदन पर रहे हैं कि बीटेट पास अभ्यर्थियों को प्राथमिकता मिले। जी हाँ, आप देख सकते हैं लगातार जो है अभी सचिवालय में आवेदन दिए जा रहे हैं कि बीटीईटी पास अभ्यर्थियों को पहली प्राथमिकता मिलना चाहिए बिहार शिक्षक नियोजन में। वहीं CTET पास अभ्यर्थी भी लगातार आवेदन कर रहे हैं सचिवालय में कि बीटेट और CTET दोनों को सामान्य माना जाए। जी हाँ, बिहार शिक्षक बहाली में आप देख सकते हैं तो अभ्यर्थी अभी आपस में लड़ रहे हैं बीएड वर्सेस डीएलएड, BTET Vs CTET, अब मुद्दा है बाहरी वर्सेस बिहारी। आपको बता दें मेन जो मुद्दा होना चाहिए था वो आ, मुद्दा अभी कोई उस मुद्दा पर ध्यान नहीं दे रहे हैं, चाहे वो कैंप का मुद्दा हो या फिर स्थानीय का मुद्दा हो। लेकिन अभी सभी जो है डीएड, बीएड और BTET, CTET में लगे हुए हैं और जो मेन मुद्दा है उस पर किसी का भी ध्यान आकृष्ट नहीं हो रहा है। हालांकि सचिवालय के अधिकारी अपना स्टेटमेंट जल्द ही क्लियर कर सकता है बीएड और डीएलएड को लेकर के। आपको बता दें यहाँ पर कल शुक्रवार है, कुछ अभ्यर्थी सचिवालय जाएंगे। आप भी अगर जाना चाहते हैं तो आप भी सचिवालय पहुंचे और अधिकारियों से आप जवाब ले कि आपने क्या निर्णय लिया है। तो इस अपडेट में बस इतना ही।